जहां सूरे की उर्जा का है 24 घंटे बसेरा वो है मेरी यानी सूरे की नगरी मोठेरा पहचाना मुझे मैं हूँ सूर्य संपूर्ण विश्व को प्रकाशित करने वाला एक मात्र स्रोद मोठेरा मुझे समर्पित एक एतिहासिक नगरी जिससे मेरा संबंध है विश्वास का अटूट उर्जा का और जन जन की आत्म निर्भरता का मोठेरा का गहरा नाता है हमारे माननिय प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी से एक विराट लक्षे का भारत देश में 500 गिगावाट अक्षय उर्जा उत्पादन का संकल्प जितना बड़ा तैयारी उतनी ही बड़ी थी गुजरात हमेशा से सौर उर्जा के क्षेत्र में बड़ी चलांग लगाता आया है चाहे कच्छ के खावडा में दुनिया का सबसे बड़ा रीनियूबल एनरजी पार्क बनाने की बात हो या चारणका में एशिया का सबसे बड़ा सोलर पार्क बनाने की या सोलर रूफटॉप लगाने में देश में प्रधम स्थान हासिल करने की गुजरात कारबन का प्रदूशन कम करने और समाज और देश को हरित उर्जा देने में सक्षम एवं प्रतिबध रहा है प्रधान मंत्री जी के निद्रित्व में प्रतिबधता का एक और कदम आज माननिय मुख्य मंत्री फूपेंद्र पटेल के प्रयासों के साथ उठाया जा रहा है गुजरात आज फिर एक बार देश को देने जा रहा है अनुकर्णिय उदाहरन मोधेरा बना है देश का पहला शत प्रतिशत 24-7 सौर उर्जा संचालित आत्म निर्भर गाउं मोधेरा में लगे हैं 6 मेगवाट सौर उर्जा उत्पन्न करते संयंत्र और 1300 से अधिक घरों पर हुए हैं सोलर रूफटॉप इंस्टिलेशन इतना ही नहीं पूरे देश में पहली बार मोधेरा में मुम्किन हुआ है 15 मेगवाट आवर का एनजी स्टोरेज पावर का बैकप भी सोलर ही रहेगा मोधेरा में सौर उर्जा आधारित अत्याधुनिक इवी चारजिंग स्टेशन भी बनाए गए हैं लगाए गए हैं स्मार्ट एनरजी मीटर्स भी और बना है एक स्मार्ट एनरजी सेंटर देश के लिए ये नई दिशा का दर्शन है मोधेरा गाउं में नागरिकों को आज बिजली लगभग मुफ्त मिल रही है जो उनके द्वारा पैदा की गई बिजली है अधिक बिजली उत्पादन करने पर उन्हें सरकार से मिल रहे हैं पैसे और सुधर रहा है उनका जीवन स्थर ये सिर्फ एक सोलर प्रोजेक्ट नहीं है ये प्रोजेक्ट है लोगों को बेहतर जीवन से जोडने का युवाओं को बेहतर रोजगार से जोडने का बिजली खर्च कम करने का और आय बढ़ाने का ये दूर दृष्टी थी प्रधान मंत्री जी की जिसके कारण आज भारत बन गया विश्व का तीसरा सबसे बड़ा सौर उर्जा उत्पादक देश और देश में गुजरात खड़ा है दूसरे स्थान पर उर्जा का अक्षय भात्र मैं सूर्य अस्त भी होता हूँ तो दूसरों के लिए उर्जा छोड़ कर जाता हूँ मोढेरा की तरह पूरा देश उर्जा क्षेत्र में आत्म निर्भर बने और आने वाली पीड़ी को परियावरण के साथ चलकर तरक्की करना सिखाता रहे यही मेरी कामना है आओ बनाएं आत्म निर्भर भारत